Hello friends, welcome to science explored. जैसे कि अभी समर स्टार्ट हुआ है और इस समर सीजन में बहुत से लोगों को Sunstroke का प्रॉब्लम होता है, जिसे heat stroke भी कहा जाता है, and it is very serious health problem. Globally हर साल बहुत से लोगों की heat stroke के कारण डेथ भी हो जाती है। तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम heat stroke के Symptoms, Causes, Treatment, डायग्नोसिस और Prevention देखने वाले हैं। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। समर सीजन में अगर कोई पर्सन बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में अगर रहता है, चाहे वो किसी भी रीज़न से क्यों ना हो, जैसे कि हॉट वेदर में अगर वो वर्किंग कर रहा है, एक्सरसाइज कर रहा है, या फिर सिंपली वो वहाँ पे सिर्फ बैठा भी है, तो भी उस पर्सन को heat stroke हो सकता है। जब बॉडी का टेम्परेचर 104 फैरेट्स या फिर इससे भी ज़्यादा अगर बढ़ जाता है तो डेफिनेटली उस पर्सन को heat stroke होगा। और अगर ऐसी कंडीशन इमीडिएटली ट्रीट नहीं की गई तो उस पर्सन के इंटरनल ऑर्गन को भी डैमेज हो सकता है, या फिर in some cases heat stroke can be fatal, मतलब पर्सन की इस रीज़न से मौत भी हो सकती है। तो कैसे पता चलेगा किसी को heat stroke हुआ है? तो इसके कुछ Symptoms होते हैं, तो अभी हम उसे जान लेते हैं। तो सबसे पहला और इम्पोर्टेंट सिम्टम होता है एक्सट्रीमली हाई बॉडी टेम्परेचर, मतलब जो पर्सन है उसे अगर heat stroke हुआ है तो उसके बॉडी का टेम्परेचर सडनली बढ़ जाता है। सेकेंड सिम्टम है नौशिया एंड वोमिटिंग, तो उसे वोमिटिंग हो सकती है, उसकी स्किन वो ड्राई हो सकती है या फिर उसकी स्किन रेडिश कलर की दिखाई दे सकती है, उसे बहुत ज़्यादा स्किन के ऊपर जलन भी हो सकती है। वो पर्सन बहुत ज़्यादा कंफ्यूज स्टेट में चला जाएगा, उसे चक्कर आने लगेंगे या फिर जो हार्ट बीट का जो रेट होता है वो भी बढ़ जाएगा। इसके अलावा और भी कुछ Symptoms होते हैं, जैसे कि टायर्डनेस है, फटीगनेस है, पर्सन को बहुत ज़्यादा स्वेटिंग भी हो सकती है और उसे हेडेक हो सकता है। तो ये कुछ बेसिक Symptoms होते हैं, इससे हम जान सकते हैं कि किसी को heat stroke हुआ है या फिर नहीं। अभी हम देखेंगे heat stroke होने का क्या कारण हो सकता है।
तो यहाँ पे मैंने कुछ बेसिक रीजंस बताए हैं। तो सबसे पहला जो है वो है expose to a hot environment. अगर कोई पर्सन बहुत ज़्यादा गर्म टेम्परेचर में अगर रहता है बहुत देर तक तो उसे heat stroke होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। या फिर कोई पर्सन अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ का काम कर रहा है हॉट वेदर में, जैसे कि जंपिंग है, रनिंग है, एरोबिक डांसिंग है, तो उसे स्वेटिंग ज़्यादा होगी, डिहाइड्रेशन होगा, तो उसे भी heat stroke होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। नेक्स्ट है वियरिंग एक्सेस क्लॉथिंग। अगर कोई पर्सन कॉटन क्लॉथ नहीं पहन रहा है समर में और बहुत ज़्यादा कपड़े पहन रहा है, जैसे कि जीन्स वगैरह है, तो उसे भी स्वेटिंग होगा और चांसेस बढ़ जाएंगे heat stroke के। नेक्स्ट है ड्रिंकिंग अल्कोहल। जो अल्कोहल ड्रिंक कर रहा है तो उस उनके बॉडी में से भी पानी बहुत ज़्यादा रिमूव हो जाता है। और लास्टली बिकमिंग डिहाइड्रेटेड, तो जो पानी कम पी रहा है समर सीजन में और उसे स्वेटिंग अगर ज़्यादा हो रही है तो उसे भी sunstroke होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या हुआ, हमें डिहाइड्रेट हमारे बॉडी को नहीं होना देना चाहिए। नेक्स्ट है Prevention. तो heat stroke से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, तो यहाँ पे देखिए, तो सबसे पहला क्या करना है, हमें बहुत ज़्यादा पानी पीना है और अगर पॉसिबल है तो रोज़ कूल कूल शॉवर लेना चाहिए, शॉवर ठंडे पानी से लेना चाहिए, कॉटन के क्लॉथ वियर करने चाहिए। अगर पॉसिबल है तो घर पे ही बैठना है, हॉट एनवायरनमेंट में नहीं जाना है। बट अगर जाना भी पड़े तो उन्होंने सनस्क्रीन लोशन लगाना है, अम्ब्रेला यूज़ करना है, गॉगल्स है, हैट है, तो ऐसे कुछ चीज़ें वियर करनी चाहिए ताकि हीट से बच सके। नेक्स्ट है, अगर कोई अल्कोहल ड्रिंक कर रहा है तो उन्होंने अवॉइड करना चाहिए और जो थिक कॉटन क्लॉथ पहन रहे हैं तो उन्हें भी वो अवॉइड करना चाहिए। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें करने से हम sunstroke से बच सकते हैं। बट अगर सडन sunstroke किसी को होता है तो क्या करना है, तो उस पेशेंट को तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाना है। बट अगर डॉक्टर अवेलेबल नहीं है तो प्राइमरी Treatment करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर ऐसे कंडीशन में Treatment नहीं मिली पेशेंट को तो उनके जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं। तो प्राइमरी Treatment क्या करनी है, तो तुरंत पेशेंट को सडनली ठंडी जगह पर लेके जाना चाहिए और पेशेंट को लेटाकर उसके पैरों को ऊपर उठाकर रखना चाहिए ताकि उसका ब्लड सर्कुलेशन नॉर्मल हो। यदि पेशेंट होश में है तो उसे ढेर सारा पानी पिलाना चाहिए और धीरे-धीरे बॉडी को कोल्ड वाटर से ठंडा करना चाहिए या फिर बॉडी पे वाटर का स्प्रे करना चाहिए ताकि उसके बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल हो सके और पेशेंट जल्दी ठीक हो जाए। ओके, अगर प्रॉपर टाइम पे किसी को Treatment ना मिले तो कुछ कॉम्प्लिकेशन भी उस पेशेंट के साथ हो सकते हैं।
जैसे कि वाइटल ऑर्गन डैमेज हो सकते हैं। अगर क्विकली बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल ना किया तो ब्रेन को स्वेलिंग भी हो सकती है and it may be fatal. तो इस वजह से कॉम्प्लिकेशन ना हो, इस वजह से पेशेंट का जो भी टेम्परेचर है, जो भी बढ़ा हुआ टेम्परेचर है, उसे कम करने की कोशिश करनी चाहिए और तुरंत पेशेंट को डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए ताकि जो भी कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं वो हम उसे रोक सकते। heatstroke होने के चांसेस किसे ज़्यादा है, दैट मीन्स रिस्क फैक्टर क्या है, अभी वो डिस्कस करेंगे। ज़्यादातर छोटे बच्चों को heatstroke होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। सेकेंडली, जो ओबेस पर्सन है उन्हें भी heatstroke हो सकता है, या फिर कुछ हेल्थ कंडीशन वाले लोग होते हैं, जैसे कि हार्ट से रिलेटेड अगर कोई बीमारी है किसी पेशेंट को तो उसे भी heatstroke होने के चांसेस ज़्यादा है। अगर वो हॉट वेदर में ज़्यादा टाइम तक रख-, रहता है तो उन्हें heatstroke होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। या फिर अगर कोई हॉट वेदर में बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर रहा है या फिर वहाँ वैसे वेदर में वो बैठा हुआ है बहुत देर तक, तो उन्हें भी, अ, heatstroke होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अभी देखेंगे heatstroke को डायग्नोस किया जा सकता है या फिर नहीं। तो heatstroke को ब्लड टेस्ट से डायग्नोस किया जा सकता है। इसमें बॉडी की गैस लेवल चेक की जाती है, एज वेल एज पोटेशियम और सोडियम लेवल भी उसमें चेक की जाती है। सेकेंड जो टेस्ट होती है वो होती है यूरिन टेस्ट। इसमें किडनी का फंक्शनिंग नॉर्मल है या नहीं पेशेंट का, वो चेक किया जाता है। नेक्स्ट टेस्ट होती है मसल्स टेस्ट। इसमें कंफर्म किया जाता है कि कोई मसल डैमेज हुआ है या नहीं, ओके। और जो लास्ट टेस्ट होती है वो होती है x ray. This can investigate any damage to the internal organ. तो इसमें क्या देखा जाता है, अगर sunstroke किसी को हुआ है तो उसके इंटरनल इंटरनल जो ऑर्गन होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं। तो एक्सरे की हेल्प से डिटेक्ट किया जा सकता है कि किसी का इंटरनल ऑर्गन डैमेज है या नहीं। तो sunstroke को हम डायग्नोस कर सकते हैं ये चार टेस्ट से, जो होती है blood test, urine test, muscle test और लास्ट होती है एक्सरे। तो यहाँ तक हुआ हमारा आज का टॉपिक कंप्लीट, जो कि था sunstroke, जिसे heat stroke भी कहा जाता है। तो आज हमने डिस्कस किया था कि sunstroke किस कारण से हो सकता है। जैसे कि सबसे इम्पोर्टेंट इसमें पॉइंट है कि अगर बहुत ज़्यादा टाइम तक अगर हम हॉट वेदर में रुकते हैं तो हमें sunstroke होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दूसरा हमने देखा था इसके Symptoms क्या है, हमें कैसे पता चलता है कि हमें sunstroke हुआ है। तो जो भी पेशेंट है उसका बॉडी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो ये सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट सिम्टम हमने देखा है। उसके बाद उसमें जो भी उसकी स्किन है वो रेडिश कलर की हो जाएगी।
वो ड्राई हो जाएगी। ये भी हमने सिम्टम डिस्कस किया था। नेक्स्ट हमने देखा था कि उसके ऊपर कोई Treatment है या नहीं, तो उसके ऊपर Treatment है, हम बेसिक कुछ प्राइमरी Treatment उसके ऊपर कर सकते हैं। अगर डॉक्टर अवेलेबल नहीं है उस टाइम तो हम उसके ऊपर प्राइमरी Treatment कर सकते हैं, जैसे कि हमें उस पेशेंट का जो भी बॉडी टेम्परेचर है उसे नॉर्मल लेके आना है, उसके लिए हमें उसको उसके पूरे बॉडी के ऊपर वाटर अप्लाई करना है ताकि उसका जो भी बॉडी टेम्परेचर है वो मेंटेन हम कर सके। उसके पैरों को ऊपर उठाना चाहिए ताकि ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर हो सके और उसका जो भी डैमेज हो सकता है इंटरनल ऑर्गन को, उससे वो पेशेंट बच सके। तो ये हमने उसमें देखा था, उस Treatment में देखा था। उसके बाद हमने देखा था कि डायग्नोसिस के लिए कोई कोई टेस्ट अवेलेबल है या नहीं। अगर बहुत ज़्यादा सीवियर केस होती है तो भी तो ही डायग्नोसिस करने की ज़रूरत होती है, अदरवाइज डायग्नोसिस करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि डॉक्टर को पता चल जाता है। तो डायग्नोसिस के लिए हमने चार टेस्ट दे, देखे थे, ब्लड टेस्ट देखी थी, एक्सरे देखा था इंटरनल ऑर्गन के लिए, उसके बाद हमने आ, मसल टेस्ट भी देखी थी और लास्टली हमने देखा था कि Prevention, हमें कैसे रोकना है sunstroke से खुद के बॉडी को, ये भी हमने डिस्कस कर लिया था। तो आज का हमारा टॉपिक यही तक था। तो अगर कोई भी बायोलॉजी से रिलेटेड आपको और भी अगर टॉपिक्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिख के भेज सकते हो, या फिर कोई भी डिसीज़ अगर है उसके ऊपर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, या फिर एग्ज़ाम में कोई रिलेटेड, कोई बायोलॉजी से रिलेटेड कोई भी टॉपिक आपको डिफ़िकल्ट जाता है तो आप वो भी टॉपिक मुझे लिख के भेज सकते हो। तो अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.